अफगानिस्तान में घातक हमले जारी है इस बार उत्तरी अफगानिस्तान में जुमेगी नमास के दौरान ब्लास्ट हुआ निशाना शिया इलाकी के एक मस्जिद और एक धार्मिक स्कूल बने विसफोर्ट में 33 लोगों के मारे जानने की खबर है साथ ही 43 से अधिक लोग घाल हो गए है इस बारे में तालिबान के प्रवक्ता ने जानकारी दी है प्रवक्ता जभी हुला मुजाहिद ने ट्वीट में बताया कि कुंदुज प्रांत के इमाम साहिब शहर में ये बंव स्पोर्ट हुआ उन्होंने बताया इस हमले में मारे गए 33 लोगों में कई बच्चे भी शामिल है वहीं कई छातरों समेथ 43 लोग खायल भी हुए है हम इस अपराद की कड़ी निंदा करते हैं और पीड़तों की बती गहरी संबेद नाव्यक्त करते हैं हला कि मावलवी सिकंदर मस्जिद पर हुए इस हमले की जिम्मेदारी अभी तक किसी भी आतंकी संगठन ने नहीं ली है जब कि इसके एक दिन पहले दो हमले हुए थे जिसकी जिम्मेदारी आतंकी संगठन आइसिस ने ली थी अंदराश्री न्यूज एजिंसी एफपी ने घटना स्थल पर मौजूद लोगों के हवाले से बताया कि हमले के बाद का मन्जर काफी डरावना था मस्ज़िद में जो भी नमाज अदा करने पहुंचे थे वो या तो मर गई या गंभीर रूप से घायल है मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक कुंदुज पुलिस ने कहा है कि वो जांच कर रहे हैं कि हमले में किस तरह का विसफोटा की इस्तिमाल किया गया था अफगानस्तान को पिछले साल तालिबानी लड़ाकों ने अपने कबजे में लिया था ऐसा कहा गया कि तालिबान के आने के बाद इस तरह के हमलों में कमी आई हाला कि आतंगवादी संगठन आईसिस एक बार फिर से आक्टिव हो गया इस पूरे हफ़ते ऐसी कई घटनाएं सामने आई जिसमें शिया इलाकों के आसपा स्कूलों और मस्जिदों को निशाना बनाया गया इससे पहले उतरी मजारे शरीफ में शिया मस्जिद में विसफोर्ट हुआ जिसमें 12 लोगों की मौत हुई थी और 58 लोग घायल हुए थे 22 अपरेल को हुआ हमला अब तक का सबसे घातक हमला है रजल आदंगवादी संगठन आईसस तालिबान के बीच लंबी दुश्मनी का इतिहास है मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक इससे पहले शुक्रवार को तालिबान प्रशासन ने कहा था कि उसने मजारे शरीफ मस्जद पर हुए हमले के मास्टर माइंड को गरफतार कर लिया है तालिबान पहले भी दावा करता रहा है कि उनकी सेना ने आईस को हरा दिया लेकिन विशेशग्यों का मानना है कि ऐसा नहीं है और आईसिस अभी भी सुरक्षा के लिए एक बड़ा खत्रा बना हुआ है यह ख़बर आपके लिखी थी हमारी साथी श्वेता ने रनाम है आस्था क्यामरा के पीछे हैं जैरी अपना खयार रखिए और देखते रहें दी ललन टॉप दी ललन टॉप मतलब आपकी खबरें पढ़ने का पाईए ललन टॉप की वीडियो सबसे पहले पेस्बुक और यूट्यूब से भी पहले खबरें और वीडियो का आपको मिलेगा नोटिफिकेशन बड़ी खबर हो या फिर हो किस से सब आपके फेवरिट सेक्शन आपको हैं बताने इतना ही नहीं क्रिकेट मैच का स्कोर और इलाके में मौसम का जोर भी जानिए आज ही गूगल प्ले स्टोर पर जाईए और दी ललन टॉप एप इंस्टॉल कीजिए